सो गाइस, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेस्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि आपको दस हज़ार रुपये के अंडर देखने को मिल जाएंगे। तो इन सभी स्मार्टफोन में आपको काफ़ी बेहतरीन फीचर देखने को मिल जाएंगे। अगर आप कोई गेमिंग के लिए स्मार्टफोन लेना चाहते हैं या एक बेस्ट कैमरे वाला स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएंगे। और इसमें आपको सिक्स जी बी रैम देखने को मिल जाएगी, छः हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी और एक बेस्ट गेमिंग स्मार्टफोन देखने को मिल जाएगा। तो गाइस, पूरी जानकारी के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Realme C twenty five, जी हाँ दोस्तों, ये काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। डिज़ाइन वाइज भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे। इन तीनों स्मार्टफोन की डिज़ाइन आपको कुछ Realme C eleven, C fifteen की तरह देखने को मिल जाएंगी। तो डिज़ाइन तो काफ़ी अच्छी है। अब इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले इसकी डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं। तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, जो कि I P L C D है। तो अब इसके अदर फीचर्स के बारे में बात करते हैं। तो इसमें आपको कैमरे के बारे में बात करते हैं। तो इसमें आपको ट्रिपल कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाएगा, जिसमें मेन कैमरा तेरह मेगापिक्सल का है और आठ मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी शूटर कैमरा देखने को मिल जाएगा। तो गाइस, इमेज क्वालिटी तो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी प्राइस पॉइंट के हिसाब से। अब इसकी अदर फीचर्स के बारे में बात करते हैं। तो जैसे कि बैटरी के बारे में बात करते हैं तो छः हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी, जिसके साथ आपको अठारह वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो गाइस, इसमें आपको काफ़ी लंबी बैटरी देखने को मिल जाएगी। तो अब इसके प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं। तो इसमें आपको मीडियाटेक का हेलो जी सेवेंटी प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, जो कि Realme C three में देखने को मिला था। तो काफ़ी अच्छे इसमें आपको प्रोसेसर देखने को मिल जाएंगे, डुअल सिम स्लॉट देखने को मिल जाएगा और ये स्मार्टफोन एंड्रॉयड we eleven पर रन करता है। अब इसके रैम और स्टोरेज के बारे में बात करते हैं। तो इसमें आपको फोर जी बी रैम देखने को मिल जाएगी, सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज देखने को मिल जाएगा, जिसे आप दो सौ छप्पन जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। तो दस हज़ार रुपये के अंडर आपको ये स्मार्टफोन देखने को मिल जाएगा। Redmi Note nine, जी हाँ दोस्तों, ये काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है और इसकी डिज़ाइन आपको काफ़ी डिसेंट सी देखने को मिल जाएगी और डिज़ाइन के साथ ही साथ इसमें आपको काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर और काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे। तो गाइस, अब इसमें आपको सिक्स पॉइंट फिफ्टी थ्री इंचेस की फुल एच डी प्लस display देखने को मिल जाएगी, जो कि पंच होल कटआउट के साथ देखने को मिल जाएगी। तो गाइस, इसके साथ आपको गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी। तो डिस्प्ले की क्वालिटी और परफॉर्मेंस आपको काफ़ी डिसेंट सी देखने को मिल जाएगी। अब इसके कैमरे के बारे में बात करते हैं। तो इसमें आपको क्वाड कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाएगा, जिसमें मेन कैमरा अड़तालीस मेगापिक्सल का है, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और दो मेगापिक्सल का माइक्रो और दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिल जाएगा। और इसमें आपको फ्रंट में तेरह मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर कैमरा देखने को मिल जाएगा। तो गाइस, इसमें आपको इमेज क्वालिटी तो इसमें आपको डिसेंट सी देखने को मिल जाएगी और इसमें आप एक हज़ार अस्सी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा है।
अब इसकी बैटरी के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको पाँच हज़ार बीस एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी, जिसके साथ आपको बाईस वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो गाइस बैटरी आपको दो से तीन दिन का बैकअप आराम से देगी और इसके साथ आपको बाईस वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा है। अगर आपको कोई फास्ट चार्जिंग वाला स्मार्टफोन चाहिए दस हज़ार रुपये के अंडर तो आप इसी स्मार्टफोन के साथ भी जा सकते हैं। अब इसके प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको मीडियाटेक का Helio G eighty five processor देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी पावरफुल चिपसेट है, जिसमें आप हाई ग्राफिक्स में गेम को ईजिली रन कर सकते हैं। या आप एक हैवी गेमर हैं तो आप इस स्मार्टफोन को ले सकते हैं। इसमें आपको डुअल सिम स्लॉट देखने को मिल जाएगा और ये स्मार्टफोन एंड्रॉयड we ten पे रन करता है। तो इसमें आपको रैम और स्टोरेज के बारे में बात करते हैं तो four G B RAM sixty four G B storage की प्राइस आपको दस से साढ़े दस हज़ार रुपये के अंडर देखने को मिल जाएगी, जो कि काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। इसमें आपको रियर फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाएगा, फेस अनलॉक देखने को मिल जाएगा, three point five M M headphone jack देखने को मिल जाएगा। तो गाइस काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। अगर आप एक गेमिंग के लिए स्मार्टफोन लेना चाहते हैं और एक बेस्ट कैमरे वाला, तो आप इस स्मार्टफोन को ले सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। आपका अगला स्मार्टफोन है माइक्रोमैक्स इन वन, जो कि रिसेंटली लॉन्च हुआ है और इसमें आपको काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे। डिज़ाइन तो आपको काफ़ी डिसेंट सी देखने को मिल जाएगी, डिज़ाइन के साथ साथ इसमें आपको काफ़ी बेहतरीन फीचर देखने को मिल जाएंगे। तो सबसे पहले इसके कैमरे के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको ट्रिपल कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाएगा, जिसमें मेन कैमरा अड़तालीस मेगापिक्सल का है, टू मेगापिक्सल का माइक्रो, टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिल जाएगा और आठ मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी शूटर कैमरा देखने को मिल जाएगा। तो गाइस इमेज क्वालिटी तो इसमें आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। तो इंडियन ब्रांड है तो इसमें आपको काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे। तो अब इसकी डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो six point six seven inches की full H D plus display देखने को मिल जाएगी, जो कि पंच होल कटआउट के साथ देखने को मिल जाएगी। तो इसके साथ आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी। तो डिस्प्ले की क्वालिटी और परफॉर्मेंस आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। अब इसकी बैटरी के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी, जिसके साथ आपको अठारह वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो अब इसके प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको मीडियाटेक का हेलो जी एटी प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी पावरफुल चिपसेट है गेमिंग के लिए। इसमें आप हाई ग्राफिक्स पे गेमिंग कर सकते हैं, किसी भी गेम को ईजिली रन कर सकते हैं। ये स्मार्टफोन एंड्रॉयड we eleven पर रन करता है। इसमें आपको डुअल सिम स्लॉट देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाएगा, फेस अनलॉक देखने को मिल जाएगा। अब इसके रैम और स्टोरेज के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको फोर जी बी रैम देखने को मिल जाएगी, सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज देखने को मिल जाएगा, जिसकी प्राइस आपको दस हज़ार रुपये देखने को मिल जाएगी।
तो गाइस काफ़ी अच्छे स्मार्टफोन है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कर दीजिएगा। तो अब बढ़ते हैं आपके सिक्सटी फोर मेगापिक्सल कैमरा वाले स्मार्टफोन की तरफ। मोटोरोला जी टेन पावर से, जो कि रिसेंटली लॉन्च हुआ है। इसमें आपको काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे, काफ़ी अच्छा कैमरा देखने को मिल जाएगा। तो चलिए अब इसके कैमरे के बारे में बात करते हैं। तो इसमें आपको क्वाड कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाएगा, जिसमें मेन कैमरा अड़तालीस मेगापिक्सल का है और आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और दो मेगापिक्सल का माइक्रो, दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिल जाएगा और आठ मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी शूटर कैमरा देखने को मिल जाएगा। तो गाइस प्राइस पॉइंट के हिसाब से इसमें आपको काफ़ी बेहतरीन फीचर देखने को मिल जाएंगे। कैमरा क्वालिटी आपको काफ़ी डिसेंट सी देखने को मिल जाएगी। अब इसकी बैटरी के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको छः हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी, जिसके साथ आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो अब इसके डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट फाइव वन इंचेस की एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, जो कि वाटर ड्रॉप नॉच देखने को मिल जाएगा और इसके साथ आपको गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी। तो डिस्प्ले की क्वालिटी और परफॉर्मेंस आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। अब इसके प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन फोर सिक्सटी का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। नॉर्मल वर्क कर सकते हो, मल्टीटास्किंग कर सकते हो, काफ़ी अच्छा प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। डुअल सिम स्लॉट देखने को मिल जाएगा। ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड we eleven पर रन करता है। तो अब इसके रैम और स्टोरेज के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको फोर जी बी रैम देखने को मिल जाएगी, सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज देखने को मिल जाएगा, जिसे आप वन टी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। तो इसके अदर फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको रियर फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाएगा, फेस अनलॉक देखने को मिल जाएगा, three point five M M headphone jack देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। अब इसकी प्राइस के बारे में बात करते हैं तो ये दस हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिल जाएगा। तो आपका अगला स्मार्टफोन है Redmi nine Power। जी हाँ दोस्तों, ये काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। डिज़ाइन तो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। डिज़ाइन के साथ साथ इसमें आपको काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे। तो इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो कैमरा क्वालिटी भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। तो इसके कैमरे के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको क्वाड कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाएगा, जिसमें मेन कैमरा अड़तालीस मेगापिक्सल का है और आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और दो मेगापिक्सल का माइक्रो और पाँच मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिल जाएगा। आठ मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी शूटर कैमरा देखने को मिल जाएगा। तो गाइस इमेज क्वालिटी तो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। इसमें आप एक हज़ार अस्सी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो थर्टी एफ पी एस पे, तो जो कि काफ़ी अच्छा है। अब इसकी डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो सिक्स पॉइंट फाइव थ्री इंचेस की एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, जो कि वाटर ड्रॉप नॉच देखने को मिल जाएगा। इसके साथ आपको गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी। तो डिस्प्ले की क्वालिटी और परफॉर्मेंस आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। अब इसकी बैटरी के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको छः हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी, जिसके साथ आपको अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो गाइस बैटरी आपको काफ़ी बिग देखने को मिल जाएगी, जो कि आपको लंबे समय का बैकअप देगी। तो अब इसके प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी टू का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी पावरफुल चिपसेट है प्राइस पॉइंट के हिसाब से।
तो इसमें आप हैवी गेमिंग कर सकते हो, मल्टीटास्किंग कर सकते हो, काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। तो इसमें आपको डुअल सिम स्लॉट देखने को मिल जाएगा। ये स्मार्टफोन एंड्रॉयड we ten पर रन करता है। तो अदर इसके अदर फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको साइड फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाएगा, फेस अनलॉक देखने को मिल जाएगा, three point five M M headphone jack देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको सारे सेंसर देखने को मिल जाएंगे। तो इसकी प्राइस के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको four G B RAM sixty four G B का स्टोरेज देखने को मिल जाएगा, जिसकी प्राइस आपको दस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये देखने को मिल जाएगी। तो गाइस काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है।